नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली ministry of culture ने अनाउंस किया है कि सेवन न्यू सर्कल्स बनाए जाएंगे under Archaeological Survey of India. तो इसका मतलब क्या है बेसिकली हम इस वीडियो में जानेंगे कि इस समय प्रेजेंट में कितने न-, कितने सर्कल्स हैं अंडर एएसआई और इसका इंपॉर्टेंस क्या होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी preparation और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर न्यूज में देख सकते हो, Archaeological Survey of India creates seven new circles for better upkeep of monuments. तो बेसिकली क्या होता है कि Archaeological Survey of India, आपको पता ही होगा कि जितने हमारे देश में धरोहर हैं, हेरिटेज हैं, उन सब की देखभाल करती है। तो उसका क्या किया गया है कि अलग-अलग सर्कल्स में बांटा गया है, जो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन यहां पर ministry of culture, ध्यान रखना किसने इसको किया है कि ministry of culture ने सेवन न्यू सर्कल्स का अनाउंसमेंट किया है। क्यों किया है? ताकि जो मॉन्यूमेंट्स हैं हमारे देश के अंदर, उसका मैनेजमेंट अच्छे से हो सके, उसका देखभाल अच्छे से हो सके, उसकी प्रिजर्वेशन हम और अच्छे से कर सकें। इसके लिए सबसे पहले हम, हमें थोड़ा सा जानना होगा Archaeological Survey of India के बारे में। ये मैं बता दूं, ये एक प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशन है, आ, जिससे किस से रिलेट करता है, that is research हो गया, प्रोटेक्शन हो गया, हमारी कल्चरल हेरिटेज है जो हमारे देश के अंदर, उससे रिलेट करता है। और ये किसके अंदर आता है? ministry of culture के अंदर। सबसे पहले इसको फाउंड कब किया गया था? 1861 में by Alexander Cunningham. I am sure कि आप सबने इनका नाम सुना होगा। 1861 में इसको फाउंड किया गया था और वो पहले डायरेक्टर जनरल बने थे। और इस समय भी अगर आप देखेंगे जो हेड होते हैं Archaeological Survey of India के, उनको डायरेक्टर जनरल ही कहा जाता है। अब यहां पर कई सारी पावर्स दी गई हैं Archaeological Survey of India के पास, ताकि वो जो एक्टिविटीज हैं उसको अच्छे से कर सकें, प्रिजर्व कर सकें हमारे मॉन्यूमेंट्स के। तो आप देख पाओगे 1958 का एक्ट है ancient monuments and archaeological sites and remains act 1958, और इसी से रिलेटेड यहां पर 1959 में कुछ रूल्स लाए गए थे, इसकी भी पावर दी गई है एएसआई को। और यहां पर 2010 का भी एक एक्ट है जिसका नाम है ancient monuments and archaeological sites and remains act 2010। तो अब क्या है कि यहां पर इतने सारे पावर्स दिए गए हैं, लेकिन आपको पता होगा कि ऐसा तो है नहीं एक सिंगल बॉडी जो है डायरेक्टर जनरल पूरे देश भर में जितने मॉन्यूमेंट्स हैं उसका यहां पर, अ, रखवाली कर पाएंगे, उसकी देखभाल कर पाएंगे। इसके लिए क्या किया गया है, हमारे देश में अलग-अलग एक सर्कल्स बना दिए गए हैं। मतलब कि अगर सपोज यूपी में आगरा वाला है तो आगरा वाला पूरा आसपास यहां पर एक सर्कल बना दिया जाएगा, तो उस सर्कल के अंदर जितने भी मॉन्यूमेंट्स आएंगे उन सबका प्रिजर्वेशन जो है वो पर्टिकुलर सर्कल करेगी। जैसे कि अभी के हिसाब से अगर आप देखोगे हमारे देश में 29 सर्कल्स हैं। जी हाँ, 29 सर्कल्स में बांटा गया है अभी के हिसाब से। ये सेवन जो नए बनाए गए हैं उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूं। तो यहां पर आप देखोगे आगरा हो गया, ऐजवाल हो गया, अमरावती हो गया, औरंगाबाद। इसको मैं आपको मैप में भी दिखा देता हूं। देखिए ये क्या है ना, ये मैंने लिया है ministry of culture की वेबसाइट से, तो ये अभी नो उन्होंने अपडेट नहीं किया है। यहां पर आपको सिर्फ ट्वेंटी सर्कल्स देखने को मिलेंगे, लेकिन मैं बता दूं प्रेजेंट में इस समय ट्वेंटी सर्कल्स हैं, ठीक है, ध्यान रखना इसके बारे में। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि श्रीनगर सर्कल हो गया एक, फिर यहाँ पर शिमला सर्कल हो गया, देहरादून सर्कल हो गया। यूपी में आपको दो सर्कल देखने को मिलेंगे, एक है आपका लखनऊ सर्कल, दूसरा है आगरा सर्कल, क्योंकि ये एक बड़ा स्टेट है, इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। वैसे ही आप देख सकते हो भोपाल सर्कल, बहुत सारे सर्कल्स आपको देखने को मिलेंगे। टोटल संख्या इनकी 29 है। तो उस पर्टिकुलर रीजन में जितने भी मॉन्यूमेंट्स आते हैं वो आपका देखा जाता है बाय सुपरिंटेंडिंग आर्कियोलॉजिस्ट, ठीक है। हर एक सर्कल को जो है हेड किया जाता है सुपरिंटेंडिंग आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा। और इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं कि तीन मिनी सर्कल्स हैं, ठीक है। ये 29 फुल सर्कल तो है ही हैं, लेकिन छोटे-छोटे सर्कल्स भी हैं तीन हमारे देश के अंदर। एक है आपका Delhi mini circle, Leh mini circle और Hampi mini circle. Hampi I am sure कि आपको पता होगा कर्नाटक के अंदर है। अब यहाँ पर आपको और थोड़ा सा अच्छे से समझाने के लिए मैं एक काम करता हूं, आगरा का एग्जाम्पल लेता हूं। जैसे कि आगरा सर्कल की अगर हम बात करें तो यहां पर आप देख सकते हो कि it is one of the oldest circles of Archaeological Survey of India. इसको स्टैब्लिश किया गया था इन द ईयर 1885 में, और आप देख सकते हैं इसके अंदर जो टोटल मॉन्यूमेंट्स आते हैं, साइट्स आते हैं प्रिजर्वेशन के लिए, देखभाल के लिए, वो है आपका 266 इन नंबर, ठीक है। और इसमें भी अगर आप देखेंगे तो आठ सब सर्कल होता है, मतलब कि एक एक सर्कल में भी छोटे छोटे सब सर्कल्स में बांटा गया है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर ताजमहल सर्कल हो गया, आगरा फोर्ट वाला सर्कल हो गया, फतेहपुर सिकरी हो गए, इस तरह के आपको कई सारे जो है यहां पर आठ जो सब सर्कल्स हैं वो भी देखने को मिलेगा। तो इस तरह से आपका अलग अलग सर्कल्स होता है। I am sure, I am I hope कि आपको यहां पर अब चीजें क्लियर हो गई होंगी। और अभी के मैं हिसाब से बता दूं, एट प्रेजेंट पूरे देश भर में कितने मॉन्यूमेंट्स की प्रोटेक्शन की जाती है एएसआई के द्वारा, तो इसकी संख्या है 3675। और आप देखते हो कि जब भी आप किसी मॉन्यूमेंट्स के पास जाते हो तो आसपास आपको कुछ म्यूजियम्स भी देखने को मिलते हैं। तो Archaeological Survey of India के द्वारा 44 साइट्स म्यूजियम भी चलाए जाते हैं। अब मैं आता हूं कि यहां पर जो सात नए सर्कल्स क्रिएट किए गए हैं, ये आपको एकदम अच्छे से पता होना चाहिए आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सात कौन-कौन से हैं? जबलपुर, ट्रिची, झांसी, मेरठ। ध्यान रखना उत्तर प्रदेश में दो और सर्कल ऐड किए गए हैं, एक है आपका झांसी, दूसरा है आपका मेरठ। और अभी मैंने आपको दिखाया था कि उत्तर प्रदेश में सिर्फ दो सर्कल थे, लखनऊ सर्कल था और आगरा सर्कल था। अब यहां पर दो और सर्कल ऐड हो जाएंगे, एक होगा आपका झांसी, दूसरा होगा मेरठ। फिर कर्नाटक में जो हम्पी है, अब हम्पी को क्या किया गया है, मैंने आपको बोला था कि हम्पी एक मिनी सर्कल था, तो हम्पी को अपग्रेड कर दिया गया है। बेसिकली हम्पी को अपग्रेड कर कर एक फुल सर्कल में बना दिया गया है, ठीक है, तो ये भी ध्यान रखना। फिर है आपका वेस्ट बंगाल में रायगंज और गुजरात के अंदर राजकोट। ये सात नए सर्कल्स का क्रिएट, क्रिएशन किया गया है।
एक इंपॉर्टेंट चीज और मैं आपको बता दूं कि यहां पर मैंने आपको जब मिनी सर्कल्स की बात की थी टोटल तीन, तो हम्पी तो क्या किया गया है कि फुल सर्कल बना दिया गया, तो दो सर्कल बच गए आपके मिनी सर्कल। अब इसमें भी क्या किया गया है, दिल्ली वाला जो मिनी सर्कल है उसको दिल्ली के फुल सर्कल के साथ मर्ज कर दिया गया है। जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो ये आपका दिल्ली वाला सर्कल है, तो ये एक फुल सर्कल था, लेकिन इसके अंदर एक छोटा सा मिनी सर्कल भी बनाया गया था। अब उस मिनी सर्कल को हटाकर क्या किया गया है, मर्ज कर दिया गया है दिल्ली सर्कल में ही। तो अब कितने मिनी सर्कल बचे, सिर्फ एक मिनी सर्कल बच गया, दैट इज लेह वाला। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। और यहां पर अगर आपका एक क्वेश्चन आता है कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, तो फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो तमिलनाडु के स्टेट में देखोगे तो वहां पर आपको चोला किंग से रिलेटेड बहुत सारे टेम्पल्स, बहुत सारे जो ग्लोरियस मेमोरीज हैं वो देखने को मिलेंगी। इसलिए यहां पर क्या किया जाता है कि उसकी प्रोटेक्शन और अच्छे से हो सके, यहां पर ट्रिची का एक और नया सर्कल क्रिएट कर दिया गया है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये सारी चीजें क्या हैं। लेकिन जाने से पहले यहां पर एक काफी बड़ा क्रिटिसिज्म हो रहा है, उसके बारे में भी मैं आपको बता दूं कि यहां पर सरकार ने जो निर्णय लिया है कि दिल्ली मिनी सर्कल को दिल्ली फुल सर्कल के साथ मर्ज कर दिया गया है, इसको लेकर यहां पर Archaeological Survey of India के अंदर जो ऑफिसर्स हैं, जो ऑफिशियल्स हैं, वो नाखुश हैं। उनका यह मानना है कि ये जो पर्टिकुलर चीज किया गया है, दिल्ली मिनी सर्कल को दिल्ली फुल सर्कल के साथ मर्ज कर दिया गया है, इससे कोई भी पर्पस सॉल्व नहीं होगा। यहां पर एक तरह से क्या होता था कि जो मिनी सर्कल्स होते थे वो छोटे-छोटे मॉन्यूमेंट्स पर ज्यादा ध्यान देते थे। जैसे दिल्ली के अंदर ही आप देखोगे तो बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं, जैसे कुतुब मीनार है आपका, हुमायूं टॉम्ब है, तो ये जो बड़े मॉन्यूमेंट्स होते थे वो तो आपका दिल्ली के फुल सर्कल के द्वारा देखा जाता था। लेकिन इसके अलावा भी जैसे कश्मीरी गेट हो गया, शालीमार बाग है, कोटला फिरोज शाह हो गया, इस तरह के कई सारे जो मॉन्यूमेंट्स हैं, छोटे मॉन्यूमेंट्स हैं, वो आपके मिनी सर्कल्स के द्वारा देखे जाते थे ताकि उसकी भी प्रोटेक्शन हो सके। लेकिन अब क्योंकि इन दोनों को मर्ज कर दिया गया है तो Archaeological Survey of India के जो ऑफिशियल्स हैं इन सर्कल्स के अंदर, उनका यह मानना है कि इससे जस्टिस नहीं होगा छोटे छोटे मॉन्यूमेंट्स के ऊपर, क्योंकि दोनों सर्कल्स के द्वारा अगर आप देखेंगे तो टोटल 170 हेरिटेज साइट्स की प्रोटेक्शन की जाती है दिल्ली के अंदर, जिसमें से 64 जो साइट्स हैं, बिल्डिंग्स हैं, वो मिनी सर्कल के द्वारा देखी जाती थी। तो मिनी सर्कल क्या करता था, जो छोटे छोटे साइट्स हैं उसको अच्छे से देखभाल कर लेता था, लेकिन अब मर्ज कर दिया गया है तो यहां पर अब अच्छे से प्रोटेक्शन शायद नहीं हो पाएगा, ऐसा मानना है ऑफिशियल्स का। और यहां पर ऑफिशियल्स का यह भी कहना है कि मर्ज करने की वजह से दिल्ली के पास जो एलोकेशन होता था बजट का, वो भी अब कम आने लगेगा। तो ये क्रिटिसिज्म था जिसका मैंने आपको यहां पर जिक्र कर दिया। बाकी आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जो सात नए सर्कल्स हैं ये होते क्या हैं, इसके बारे में सब कुछ आपको पता लग गया होगा। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेस करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहां पर मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूं, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। इसके बारे में भी मैं आज एक एमसीक्यू डाल दूंगा, आप देख लेना। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.